अस्सलाम वालेकुम, मैं हिना परवीन। आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करूंगी, जेल की रेसिपी। इसे neutral gel कहते हैं, cleargel भी कहते हैं और इसे केक जेल भी कहते हैं। और इस तरह का खूबसूरत केक बनाने में neutral gel केक जेल का इस्तेमाल किया जाता है। आप इसे तीन चीज़ों से आसानी से घर में ही neutragel बना सकते हैं। Welcome to my channel Apple house kitchen. पहले हम एक पैन लेंगे, सॉस पैन लेना है और उसमें वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर डालें, इसे कॉर्नस्टार्च भी कहते हैं। और इसके अलावा one and half teaspoon sugar powder add करें। अगर आपके पास शुगर पाउडर नहीं है तो आप चीनी डालकर ग्लेज बना सकते हैं। पाउडर शुगर डालने के बाद हमने एक ग्लास पानी डाला है। डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करेंगे ताकि इसमें एक भी गुठली ना रहे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने गैस पे चढ़ा दिया है इसे। इसे लगातार चलाते जाना है जब तक ये इसका कलर चेंज होने तक। देखिए इसका कलर चेंज हुआ है ना, आप देख सकते हैं। इस तरह सा हमें neutragel बनाना है। गैस को मीडियम फ्लेम में ही रख के इस तरह से इसे चलाते हुए पकाना है। इस तरह का जेल बनने तक इसे कुक करते जाना है। चलिए अब हम गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद कर देने के बाद एक ग्लास में डाल देंगे। देखिए हमने ग्रीन कलर डाला है और उसके बाद रेड कलर डालेंगे और एक ग्लास में। हमारे पास इतने ही कलर है, अगर आपके पास ज़्यादा कलर्स हैं तो आप अलग-अलग ग्लास में डालकर इस तरह का neutragel बना सकते हैं। आपके केक को व्हिप क्रीम करने के बाद इस तरह का neutragel बनाइए। आप इसे ग्लेज भी कह सकते हैं और cleargel भी कह सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाऊंगी इसे किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। हमने दो कलर बनाए हैं। चलिए अब देखिए, पहले मैंने केक को व्हिप क्रीम लगाया और उसके बाद जो हमारा neutragel है ऐड किया।
neutral gel से कई तरह के केक डिज़ाइन बन सकते हैं। प्लीज़ आप भी ट्राई कीजिए। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी, यूज़फुल हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन प्रेस करना ना भूलिए। चलिए इंशाल्लाह हम बहुत जल्द एक नई रेसिपी के साथ आपके साथ शेयर करेंगे। जब तक लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।